So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indian Oil Corporation लिमिटेड की। सो, इस वीडियो में इसके राइट इशू के बारे में डिस्कशन करेंगे, साथ ही डिविडेंड के बारे में भी डिस्कशन करेंगे और आज यहाँ पर आने वाले टाइम में स्टॉक में क्या हमें टारगेट रखने चाहिए उसको लेकर भी काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पर हम बात करेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत हम बिल्कुल IOC के स्टॉक प्राइस क्या आज हुआ उसके साथ करने वाले हैं। तो IOC में अगर देखें काफ़ी बेहतरीन रिटर्न आज देखने को मिले। कल जो गिरावट थी बिल्कुल उसे इसने स्पीडली रिकवर कर लिया है और कहीं भी अगर देखें तो स्टॉक ने 124.35 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग दी है। और रिटर्न की अगर बात कर ले तो चार रुपये तीस पैसे तक की काफ़ी अच्छी बढ़त स्टॉक ने यहाँ पर बताई है 3.58% के बेसिस पे। तो रिटर्न्स यहाँ पर काफ़ी शानदार है स्टॉक में, काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रोथ यहाँ पर शेयर में नज़र आती है और आगे भी उम्मीद है कि इसी तरीके से स्टॉक आगे बढ़ेगा। पिछले पाँच दिन की अगर बात कर लें तो पाँच दिन में भी स्टॉक कंसिस्टेंसी के साथ आगे बढ़ रहा था, बट गिरावट हमें कहाँ देखने को मिली, एक बड़ी गिरावट आई थी स्टॉक में। अगर आप देखोगे तो कल के दिन ए पाँच रुपये पचानवे पैसे के राउंड तक की गिरावट बता चुका था, बट आज की अगर बात कर ले तो स्टॉक ने आज एक काफ़ी अच्छी तेज़ी यहाँ पर बताई और काफ़ी अच्छे तरीके से स्टॉक ने रिटर्न दिया है। वही अगर देखें तो यहाँ पर पिछले एक महीने में स्टॉक फिर से और कल यहाँ पर थोड़े कम रिटर्न देखने को मिल रहे थे, बट आज फिर से अगर देखें तो तेईस रुपये दस पैसे तक की तेज़ी मिलती है। छः महीने में बत्तीस रुपये के अराउंड तक की तेज़ी है और एक साल में उनचास रुपये। तो यहाँ पर स्टॉक में अगर देखें तो एक कंसिस्टेंसी के साथ ग्रोथ नज़र आ रही है, कंसिस्टेंसी के साथ स्टॉक आगे बढ़ रहा है और हमें पूरी उम्मीद है कि इसी तरीके से स्टॉक में आगे भी हमें और भी अच्छे रिटर्न देखने को यहाँ पर मिलेंगे। और वही अगर देखें तो कल मैंने एक चीज़ कही थी कि जो यहाँ पर क्रूड ऑयल है उसका प्राइस कहीं ना कहीं डाउन जा रहा है, जिसकी वजह से स्टॉक अगर देखें तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरीके से बढ़ता हुआ भी हमें नजर आ रहा है। और साथ ही अगर बात कर लें तो क्या स्टॉक में राइट इशू का यहाँ पर जल्दी हमें राइट इशू मिलने वाला है, तो एक चीज़ मैं कह देता हूँ कि यहाँ पर IOC में यहाँ पर एक स्टेटमेंट आया था IOC की ओर से, state run Indian Oil Corporation on Friday से, यानी मैं बात कर रहा हूँ जुलाई के मंथ के अराउंड की ये बात है। और कंपनी ने क्लियर यहाँ पर कहा था कि board has approved raising of up to twenty two thousand crore via right issue. तो यहाँ पर अगर देखें तो कंपनी क्लियरली कंपनी ने अप्रूव कर दिया है कि वो आने वाले टाइम में बाईस हज़ार करोड़ का राइट इशू यहाँ पर लाने करने वाले। और बिल्कुल वही अगर देखें तो बाईस हज़ार करोड़ का फंड रेज करेंगी राइट इशू के थ्रू। तो एक बड़ा अनाउंसमेंट इन्होंने ऑलरेडी किया हुआ था।
तो यहाँ पर अगर देखें तो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि हमें ये चीज़ फरवरी में होती हुई नज़र आ सकती है, क्योंकि इसके पीछे का रीज़न है इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग। कंपनी अगर आप देखो तो कहीं ना कहीं हमेशा से ही डिविडेंड देती आई है। डिविडेंड से हम उस चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पर IOC जो है कई बार हमें फरवरी के अराउंड अराउंड डिविडेंड देती आई है और अभी भी अगर आप देखोगे तो बिल्कुल दिसंबर ऑलमोस्ट ख़त्म होने में है और इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग भी अभी जल्द ही हो सकती है। जनवरी के अराउंड इसकी मीटिंग होगी। और वही अगर देखें इसके पीछे का रीज़न डिविडेंड है। कंपनी हमेशा से ही फरवरी और मार्च के अराउंड अराउंड डिविडेंड देती आई है। 2023 को अगर आप छोड़ दो तो 2023 में तो दो ही बार डिविडेंड मिले हैं, बट 2022 की अगर मैं बात कर लूँ तो फरवरी में डिविडेंड मिला, आप खुद भी देखो। 2021 के फरवरी और आ, मार्च दोनों में ही डिविडेंड मिला। 2020 के मार्च में डिविडेंड मिला है और वही अगर देखें 2019 के मार्च में डिविडेंड है, 2018 के फरवरी में डिविडेंड है, 2017 के मार्च में डिविडेंड है, 2017 के फरवरी में भी डिविडेंड मिला था, 2016 के फरवरी में डिविडेंड है। तो डिविडेंड यहाँ पर मिलता है। और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने कहा था कि जो प्रीवियस बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग थी इनकी, जो एजीएम हुआ था एनुअल जनरल मीटिंग, तो तब इन्होंने क्लियर कर दिया था कि यहाँ पर अगले इवेंट के अराउंड अराउंड यहाँ पर जो राइट इशू है उसको लेकर एक बड़ा अनाउंसमेंट हम कर सकते हैं और बिल्कुल वो चीज़ हमें आने वाले टाइम में देखने को मिल सकती है। तो एक डबल धमाका स्टॉक में हमें देखने को मिल सकता है। तो IOC में इस चीज़ को लेकर आप पॉजिटिव रह सकते हो। यहाँ पर शेयर में अगर देखें तो एक बड़ा अनाउंसमेंट आने वाले टाइम में हो सकता है। और स्टॉक अगर देखें कंसिस्टेंसी के साथ लास्ट वन ईयर में अच्छे रिटर्न देता हुआ नजर आ रहा है, तो इस चीज़ के बारे में भी आप यहाँ पर फोकस कर सकते हो। और वही आगे बढ़ते हैं, शेयर में अगर आप देखो तो जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम भी काफ़ी शानदार हमें नज़र आता है। वॉल्यूम की अगर बात कर लें तो कल तीन करोड़ के राउंड तक का था। कल स्टॉक ने इसमें ख़रीदारी भी की और बिकवाली भी की। और वही बात करें वॉल्यूम की हम आज के दिन की, तो दो करोड़ के राउंड तक का ट्रेड वैल्यू तो हमें आज भी देखने को मिलता है। साथ ही अगर देखें तो टाटा पावर के साथ ये चीज़ तो ये न्यूज़ पुरानी है, बट स्टॉक में अगर देखें ये चीज़ें काफ़ी हद तक पॉजिटिव इम्पैक्ट डाल रही है। टाटा पावर और इंडियन ऑयल यहाँ पर बिल्कुल इनकी ओर से एक डील साइन किया, लगभग 500 प्लस ईवी चार्जिंग पॉइंट्स यहाँ पर स्टैब्लिश करने वाले हों IOC के पेट्रोल पंप पर, तो ये बड़ी चीज़ है। तो IOC के लेवल्स भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो लेवल्स को भी हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। शेयर ने काफ़ी शानदार तरीके से आज बढ़त बताई। मॉर्निंग में स्टॉक में अगर देखें गिरावट आई थी, मार्केट भी मॉर्निंग में गिरा था और इसके हिसाब से भी गिरावट आई, बट जो लेवल हमने डिस्कस किए थे, जो सपोर्ट की हमने बात की थी, उसके हिसाब से इसने काफ़ी अच्छा सपोर्ट लिया और इन लेवल्स को ब्रेक किया। और यहाँ पर अगर देखें काफ़ी अच्छे तरीके से स्टॉक आगे की ओर भी बढ़ रहा है और यहाँ पर इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन को फॉलो कर सकता है, तो इस ट्रेड लाइन को आप ध्यान में रखो, इस ट्रेड लाइन को फॉलो करने की कोशिश करेगा तो इसी ट्रेड लाइन के थ्रू स्टॉक में अगर देखें आने वाले टाइम में और बड़ी बढ़त हमें देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर अगर देखें स्टॉक में बड़ी गिरावटें भी हमें देखने को मिलती है।
और यहाँ पर अगर आप देखोगे स्टॉक में एक अच्छा सपोर्ट भी है, ऊपर से अगर हम देखें तो रिजेक्शन भी है, प्रॉपर अपसाइड डाउन मोमेंटम हमें देखने को यहाँ पर मिल जाता है। इसी के साथ अगर आप देखोगे स्टॉक में एक ब्रेकडाउन आया और ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक में एक बड़ी गिरावट आई। बड़ी गिरावट गिरावट के बाद यहाँ पर अगर आप देखो तो शेयर में एक अच्छा सपोर्ट नज़र आता है इस पॉइंट पे, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नज़र आता है इस पॉइंट पे और यही से स्टॉक में एक बड़ा गेन भी हमें देखने को मिल रहा है। तो ये लेवल्स के बारे में हमने कल ही बात की थी कि ये लेवल्स हमारे लिए इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों हैं और हम क्यों इनके ऊपर बार-बार फोकस कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखो तो इस लेवल से स्टॉक में पहले एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न बना था, इसी लेवल के अराउंड ब्रेकआउट भी मिला, ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर इसने सस्टेन भी किया। सस्टेन करने के बाद अभी ए वाले लेवल की बात करें तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर लेवल के अराउंड यहाँ पर कंसोलिडेशन हुआ है, यहाँ से एक बड़ा जंप आया, फिर एक असेंडल टाइप ट्रायंगल, इसका ब्रेकआउट मिला, फिर एक राइजिंग वेज टाइप चैनल, इसका ब्रेकडाउन आया, वे गिरावट भी आई, सपोर्ट भी लिया स्टॉक ने और अब एक अच्छी बढ़त भी ये आगे बता रहा है। तो ए पॉइंट्स हमने डिस्कस किए थे। तो ये जो लेवल है हमने शुरू से ही काफ़ी हद तक, अ, डिस्कशन इनके ऊपर किया था कि ये पॉइंट हमारे लिए काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर भी अगर आप देखो सपोर्ट है, यहाँ पर भी सपोर्ट है, तो इसी के भी आप स्टॉक अच्छा खासा ऊपर की ओर जा रहा है। तो हम कल के लिए भी यहाँ पर पॉजिटिव है और स्टॉक में अच्छे रिटर्न हमें कल के दिन भी देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर स्टॉक अगर देख सकते एक सौ छब्बीस रुपये तक जाने की कोशिश कर सकता है। तो IOC को लेकर इस पर्टिकुलर वीडियो में काफ़ी कुछ हमने बातें कर ली हैं और IOC में अगर देखें काफ़ी लोग अपना इंटरेस्ट भी बता रहे हैं और शेयर आने वाले टाइम में अच्छे रिटर्न भी दे सकता है। तो Indian Oil Corporation को लेकर अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही आप, अ, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। और अगर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी के अपडेट चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अ, वहाँ पर आपको काफ़ी कुछ चीज़ें सीखने को मिलने वाली है, एक बार चेकआउट कर लेना। और साथ ही आप यहाँ पर इन शेयर्स का खुद से भी एनालिसिस करना।